नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rockinginformation पर। मैं आपके साथ विजय जायसवाल। आज हम प्रैक्टिस सेट में बात करेंगे टॉप थर्टी क्वेश्चन जो आपके प्रत्येक टीईटी एग्जाम में पूछे जा पूछे गए हुए प्रश्न होंगे। तो यहाँ पर देखिए, पहला प्रश्न हम आपको जो दिखा रहे हैं ये आपको कमेंट कर कमेंट करके बताना है इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन क्या है, कोई व्यक्ति 29 नवंबर 2019 को एक एक्सप्रेस ट्रेन में सूरत गुजरात से नागरकोइल केरल जाने के लिए बैठा। यह ट्रेन सूरत से उन्नीस बजकर पैंतालीस मिनट चली और एक दिसंबर 2019 को ग्यारह पैंतालीस बजे नागरकोइल पहुंची। यदि सूरत से नागरकोइल के बीच ट्रेन मार्ग की दूरी 2120 किलोमीटर है तो इस यात्रा में ट्रेन की औसत चाल थी। औसत चाल आपको बताना है। औसत चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। मैं आपको सूत्र भी बता दे रहा हूँ किस फार्मूला क्या है, औसत इक्वल टू दूरी बटे समय होगा। ठीक है, अब इसका कमेंट आपको करना है वीडियो पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मैं आऊँगा, ये कमेंट करके आपको इसका आंसर निकालना है, बहुत ही ईजिली है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा कौन सा दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं तो इनको नोट कर लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि देखिए जब तक आप लिखेंगे नहीं ना दोस्तों तो ये कोई चीज़ें याद नहीं भूल जाएगा, क्योंकि लिखा रहेगा तो उसे दो तीन बार आप देख सकते हैं, क्योंकि वीडियो देखते रहते हैं, दूसरा वीडियो आ जाएगा दूसरा देखते रहेंगे। तो जो लिखा होता है ना तो वो आप कहीं भी, भी एक घंटे आधे घंटे का समय निकाल कर रिवीजन कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा कर्णम मल्लेश्वरी। तो कौन अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है आपका? कर्णम क्या हो जाएगा, मल्लेश्वरी। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है? अब बताइए, देखिए ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब आपको बताना है कि इसमें से जड़ वाले समूह कौन से है। चुकंदर, आलू, अदरक, आलू तो तना है आपका, अदरक भी तना है। गाजर, हल्दी, अदरक, तो हल्दी अदरक आपका तना है, गाजर ठीक है आपका एक जड़ है। शकरकंदी, मूली, हल्दी, हल्दी शकरकंद भी आपका तना है। गाजर, चुकंदर, मूली, जो चौथा ऑप्शन दिया हुआ है ये आपका क्या है, एक समूह जड़ों का है। गाजर भी जड़ है, चुकंदर भी जड़ है और मूली भी जड़ है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, चौथा नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो राइट आंसर चौथा का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है, रेगिस्तान ओक एक पेड़ है जो पाया जाता है। दोस्तों ये क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए कि काफ़ी लोग क्या है रेगिस्तान में लगा दे कि राजस्थान के रेगिस्तान में है तो ये पेड़ पाया गया क्योंकि रेगिस्तान नाम से, तो ऐसा दोस्तों नहीं है। ये रेगिस्तान ओक एक पेड़ का नाम है जो आपके ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। ध्यान पूरा के सारे क्वेश्चन जो टीईटी एग्जाम में पूछे गए हैं, आप कोई भी क्वेश्चन आप प्रीवियस ईयर का उठा लेंगे पेपर, ये सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो बहुत बार क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है। नीपेंथिस वह पौधा जो शिकार करता है के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करना है। तो कथन से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं, आपके कथन दिए रहते हैं, वो कथनों को पढ़ना है और विचार करना है और बताना है कौन सा सही होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन कह रहा है आपका कि ने नीपेंथिस वह पौधा जो शिकार करता है के विषय में नीचे कथन है, आप विचार कीजिए, ठीक है। पहला देखिए ए, यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में, भारत में मेघालय में, यानी भारत के मेघालय में और आपके ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया में पाया जाता है, पहला ऑप्शन। बी देखिए, इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है, ठीक है, यह भी सही बात है। यह केवल छोटे कीड़े मकोड़ों को फंसाकर उनका शिकार कर सकता है। दोस्तों ये गलत है, ये छोटे में को नहीं खाता, आपके मेढक हो गए, ठीक है, और क्या बोलते हैं चूहों का हो गया, कीड़े मकोड़े खाता है, तो ये छोटे मोटे कीड़े नहीं है, ठीक है। तो सी ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। ए ऑप्शन सही है क्योंकि आपका जो निपेंथिस है ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है और इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है, तो बी भी सही होगा, ठीक है। सी तो गलत हो गया। डी में देखते हैं, यह छोटे कीड़े मकोड़ों के खींचने के लिए एक मोहक आवाज़ निकालता है जिसमें फंस जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, वह एक सुगंध के कारण होता है, ठीक है, आवाज़ नहीं, एक मोहक सु-, सुगंध होती है जो वहाँ पे कीड़े मकोड़े जाते हैं। तो अब देखिए कौन सा हो गया, ए और बी हमारा सही हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए में देखिए ए और बी दिया है, तो ए और बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। इस टाइप के क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, आपका कोई भी सी टेट का हो, एम पी टी ई टी का जो होने वाला है, ठीक है, सी टेट का जो जुलाई में होगा, आर डबल ई टी का हो, आर टी ई टी का हो, एस टी ई टी का हो, ठीक है, कोई भी टी टी का एग्जाम हो, ये क्वेश्चन सारे टी टी के सारे कंपलसरी है, ऑलराउंडर ये क्वेश्चन है, सभी में आते हैं, ठीक है, ऑलराउंडर क्वेश्चन है ये। भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी के समुद्र तट तक अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी वह भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है? तो आपको पता है जो दांडी मार्च यात्रा निकाली गई थी महात्मा जी के द्वारा, वो क्या है, नमक सत्याग्रह, नमक कानून तोड़ो, ऐसा निकाला गया। तो कहाँ पर किस राज्य में था? तो आपके गुजरात में था, ठीक है। ऐसे लॉजिक लेके आपको पुरानी यादें ताज़ा कर लेना, क्योंकि एट्थ और नाइन्थ में आपने पढ़ा पढ़ा होगा नमक कानून तोड़ो, ठीक है, उन्होंने चलाया था दांडी यात्रा।
तो गांधी जी, महात्मा गांधी जी हमारे बापूजी चलाए थे, तो वो गुजरात में है, ठीक है। कौन सा राज्य है? गुजरात है। नेक्स्ट देखिएगा, उच्च ज्वर यानी तेज बुखार के साथ कंपकपी जिसका उपचार सिनकोना पेड़ की छाल से किया जा सकता वह है आपका मियादी बुखार होगा या चिकनगुनिया होगा या मलेरिया होगा या डेंगू होगा। तो आपको बता देना, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करते जाइए, नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। उच्च ज्वर तेज बुखार के साथ कंपकपी जिसका उपचार सिनकोना पेड़ की छाल से किया जाता है वह आपका मलेरिया है। मलेरिया ऐसा रोग है जो उच्च ज्वर तेज बुखार आता है, उसके साथ कंपकपी भी आती है और इसके उपचार के लिए सिनकोना पेड़ की छाल का से किया जाता है, उपयोग किया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को अब आप लोग करेंगे कैसे, पहले क्वेश्चन को समझिए, मैं उत्तर बता दूंगा, आप डायरेक्शन देख लीजिएगा, ठीक है। किसी डॉक्टर का घर एक्स पर स्थित है तथा उसका अस्पताल वाई पर स्थित है। डॉक्टर के घर से अस्पताल जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः डॉक्टर पहले ए पर जाते हैं जो एक्स के ठीक पूर्व में 1600 मीटर की दूरी पर है। फिर वह बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में 450 मिलीमीटर की दूरी पर है। फिर वह सी पर जाते हैं जो बी के ठीक पश्चिम में 120 किलोमीटर की दूरी पर है और अंत में वह वाई पर अप, अपने अस्पताल पहुंचते हैं जो सी के ठीक उत्तर में 90 मीटर की दूरी पर है। अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर के घर की सही दिशा क्या होगी? अब आपको अस्पताल से यह देखना कि डॉक्टर जहां हमसे चले थे घर में वो दिशा कौन सी होगी। तो इसका जो आंसर, राइट आंसर मैं बता दूं आपको, डायरेक्शन भी देखिए, डिस्प्ले में डायरेक्शन देखिए, मैं आपको देख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्शन में देखिएगा कि एक्स मान लिया हम ये अस्पताल है, ठीक है। अब इसमें क्या है, डॉक्टर ए पर जाता है, पहले ए पर जाएगा जो एक्स के 600 मीटर पूर्व की दिशा है, पूर्व की दिशा यानी कि आपके जो डिस्प्ले में राइट हैंड में जाएगा 600 मीटर, ठीक है। फिर वह क्या है, बी पर जाता है जो ए के ठीक दक्षिण है, तो आपके जो राइट हैंड के सीधा नीचे आएगा, नीचा दक्षिण कहलाता है ना, तो 450 आ जाएगा, वो बी ऑप्शन कहलाएगा, बी पॉइंट करेंगे उसको। फिर सी पर जाता है बी के बाद, तो क्या है, बी के ठीक पश्चिम में 120, पश्चिम क्या कहलाता है आपका, left side hand, left side hand में जाएगा, क्या होगा, पश्चिम हो जाएगा। कितने मीटर जाएगा कोई मतलब नहीं, डायरेक्शन से मतलब है, ठीक है। तो 120 मीटर जाता है, थोड़ा सा लाइन आपको आगे टच कर लेना है, बढ़ा लेना है। फिर सी के सी पॉइंट उसको डिनोट कर देना है। फिर इसके बाद ठीक उत्तर 90 मीटर की दूरी पर जाता है, उत्तर मतलब फिर आपका ऊपर की ओर जाता है, ठीक है। अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर की घर की सही दिशा क्या होगी, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों क्या होगा, उत्तर पश्चिम हो जाएगा, क्योंकि ऊपर की दिशा जा रहा है ना। तो अब नीचे से ये देखना है कि जहां हम चले थे, एक्स जो स्थान है यानी घर जो है आपका, वो अस्पताल से क्या डला, तो उत्तर दक्षिण उत्तर पश्चिम में पड़ रहा है, ठीक है। आपका ऊपर और लेफ्ट के दोनों के बीच में पड़ रहा है, ठीक है।
चलिए, तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन जरूर आता ही आता है, आपके सी टेट में हो गया, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो इनको भी नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन है आपका दिया है, देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे कलेक्शन किया गया है, केवल आपके लिए किया गया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है, चेराव नाच कहाँ के लोग करते हैं? झारखंड के, मिजोरम के, मणिपुर के, मेघालय के। तो चेराव जो नाच होता है दोस्तों वो मेघालय के कहते हैं। चेराव नाच जब होता है सभी लोग एक साथ अपने हाथ बॉन्डिंग कर लेंगे और एक साथ अपने पैर उठाएंगे, नाचेंगे, इस तरह की उनकी कलाकृतियाँ होती हैं। और अपने सजते संवरते भी हैं वो लोग, ठीक है। मुकुट वगैरह अपने चेहरे में थोड़ा बहुत वो पॉलिश मेकअप करते हैं, पॉलिश वगैरह, तो वो आपके मेघालय में होता है चेराव नाच, ठीक है। तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं, तो तमिलनाडु को मैं आपको बता दूं, ऐसा क्वेश्चन एक जरूर पूछा जाएगा। तो आप क्या करना है कि जो भारत देश का अपना इंडियन नक्शा है उसको एक बार पूरा देख लीजिए कि कौन से राज्य कहाँ पर है, किसका कौन पड़ोसी राज्य है, एक क्वेश्चन इससे आना है, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन पक्का एक आता है, चाहे आप सी टेट का हो, चाहे एम पी टी टी का हो, चाहे आर टी टी का हो, कोई भी टी टी का एग्जाम हो, ये कंपलसरी क्वेश्चन है सभी में, ठीक है। इतने क्वेश्चन आपको पढ़ना पड़ेगा, ये तो आता ही आता है, ठीक है। इतना तो पढ़ ही लीजिए क्योंकि आपको कंफर्म हो जाए। तो इसका तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हो जाएंगे आपके? चलिए सोचिए एक बार, वीडियो पॉज कर अपने आप को सोचा करिए, क्योंकि जब तक अपने आप को इम्प्रूव नहीं करेंगे तो आप फिर यहाँ तो ठीक है आपको याद कर लेंगे, क्योंकि वहाँ दूसरा भी दे सकता है ना कोई राज्य, ठीक, कोई दूसरा राज्य दे देगा ऑप्शन में, कुछ ही दूसरा दे देगा, तो आपको फिर वहाँ पे तो याद करने से नहीं, समझना, जितना ज़्यादा समझेंगे सर उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके वन ट्वेंटी प्लस स्कोर में, ठीक है। तो समझिए बहुत ज़रूरी, मैं कहता हूँ जितना ज़्यादा समझिए आप लोग, ठीक है। तो सत्तर का क्या हो जाए, अभी तक आपने कुछ थोड़ा बहुत तो सोच लिया होगा। तो आपको बता दूं आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक जो है ये आपके तमिलनाडु के निकट निकट। देखिए तमिलनाडु जो राज्य है भारत के सबसे दक्षिण में पाया जाता है तमिलनाडु। फिर उसके ऊपर आपको केरल देखेंगे, समुद्र से सटा हुआ है, ठीक है, केरल राज्य है, ठीक है। तो कर्नाटक भी उसके ऊपर है जस्ट, तो आपका चौथा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अब बता दूं आपको एनसीएफ 2005 का पहला फर्स्ट वीडियो मैंने इसका ईवीएस का बनाया था, उसमें बता दूं एक दो क्वेश्चन पूछा जाता है, ये तो एक क्वेश्चन है इस पर। पिछले वीडियो में जाइए, वहाँ पे पहला प्रैक्टिस सेट जो मैं इसका बनाया था उस वीडियो को जरूर पूरा देखिए। वह उसमें मैंने 30 से 40 क्वेश्चन डिस्कस किए थे जो एनसीएफ 2005 से रिलेटेड थे पूरे, ठीक है। इससे क्वेश्चन जरूर पक्का आता है, कोई भी टीटी का एग्जाम हो, एक दो क्वेश्चन, ये कंपलसरी एग्जाम है, ऑलराउंडर क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप वो वीडियो जरूर देखिए, और वीडियो में नए हैं तो सारे वीडियो हमारे प्रैक्टिस सेट देख लीजिएगा, ठीक है। मैथमेटिक्स की क्लास भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अब प्रैक्टिस सेट भी हम सारे कराने वाले हैं, मैथ्स की कराएंगे, आपका भाषा फर्स्ट, लैंग्वेज फर्स्ट और सेकंड की भी कराएंगे, हिंदी हो गया, संस्कृत हो गया, ठीक है।
तो टेंशन मत लीजिएगा, सारे क्वेश्चन आपके ईवी आपके पैडागोजी के चाइल्ड डेवलपमेंट यानी कि बाल विकास के भी क्वेश्चन मैंने प्रैक्टिस सेट कराए हुए हैं, तो आप वहाँ पे भी देख सकते हैं, ठीक है। प्ले लिस्ट में आपको सादा आसानी से मिल सकता है, सारे वीडियोज मिल जाएंगे, ठीक है। आप लोग लाइक भी बहुत कम करें, लाइक और शेयर भी करते जाइए, ठीक है, वीडियो अच्छा लगे तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं कि पर्यावरण अध्ययन कक्षा कक्षा क्या दिया है क्वेश्चन, देखिए ये सारा आपको देखिए आपके लिए क्वेश्चन ही बनाया गया है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है, क्या क्वेश्चन है कि पर्यावरण अध्ययन कक्षाओं थर्ड एवं फिफ्थ के लिए एक विषय क्षेत्र है, यानी कक्षा तीन और पाँच के लिए एक विषय क्षेत्र है जो संकलित करता है। अब ये आपको पढ़े होंगे डिटेल से तभी आप बता पाएंगे, इसलिए मैं कहता हूँ आपको समझना बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। चलिए पर्यावरण अध्ययन कक्षाओं में तीन से पाँच के लिए एक विषय क्षेत्र है। अब आपको जो संकलित भी करता है, अब आपको चार ऑप्शन, इसमें से एक ऑप्शन सही होगा। पहला है विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को, पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं के मुद्दों को। Very very important, second option पूरा सही लगा दीजिए, आगे पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान की अवधारणा यही तो चाहिए भाई। तीन सौ और पाँच के लिए यही शिक्षा चाहिए। ये तो नीचे जो ऑप्शन दिए अलग अलग दे दिया, देखिए विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के अवधारणा मुद्दा दे दिया है और पर्यावरण शिक्षा और विज्ञान दे दिया है, लेकिन आपका पर्यावरण भी है, सामाजिक भी है और विज्ञान भी है, तीनों अवधारणाओं का मुद्दों पे तीसरी और पांचवी के लिए विषय क्षेत्र होता है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सही है? जो आपका पर्यावरण संदर्भ होता है इसमें सही क्या चीज़ें हैं, ठीक है। ये वही चीज़ें बता दूं आपको, चार कथन दी हो, इनको सभी पढ़ के बताना है कि पर्यावरण अध्ययन एक विषम है जो एक से पाँच तक की कक्षाओं में पढ़ाया जाता है। सेकंड है, एक व दो की कक्षाओं के लिए भाषा गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है। तीन, दो, तीन और चार की कक्षाओं के लिए पर्यावरण अध्ययन से जुड़े मुद्दे को भाषा और गणित के माध्यम से पढ़ाया जाता है। एक से दो तक की कक्षाओं के लिए पर्यावरण अध्ययन से जुड़े मुद्दे विज्ञान और सामाजिक विज्ञान द्वारा पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो आप देखिए मेरे आंसर बताने के पहले आप वीडियो पॉज कर लीजिए, करिए, मेरा स्पीच मत सुनिए, वीडियो पॉज करिए, फिर अपने आप क्वेश्चन पढ़िए, उसको समझिए, फिर आप दीजिए, फिर इसके बाद वीडियो प्ले करिए तो आपको पता चल जाएगा आपने सही दिया है कि गलत दिया है। गलत दिया तो और अच्छी बात है, आपको सीखने को मिलेगा, अपने आप को इम्प्रूव करने को मिलेगा, ठीक है। तो अपने आप को इम्प्रूव जरूर करिएगा, ठीक है, तभी आपको कॉन्फिडेंस आएगा। तो इसका जो राइट आंसर है सेकंड ऑप्शन देखिएगा, कक्षा एक और दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है, क्योंकि तीन और चार और पाँच N C E R T तीन, तीन कक्षा तीन, कक्षा चार, कक्षा पाँच में एन सी ई आर टी की बुक पढ़ाई जाती है ई वी एस की, ठीक है। एक और दो में क्या होता है, कक्षा में भाषा गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें हैं, और भी क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए।
और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है। चलिए तो नेक्स्ट क्या कह रहा है क्वेश्चन, बच्चों को पर्यावरण अध्ययन को सीखने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है। यह इंगित करता है कि पर्यावरण अध्ययन याद करके सीखा जाता है, पर्यावरण अध्ययन सूचनाओं के द्वारा सीखा जाता है, पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षक केंद्रित है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बच्चों को पर्यावरण अध्ययन को सीखने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है। यह इंगित करता है कि पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है। भाई बच्चों को सीखने के लिए क्या समय दिया जाता है, इसलिए बाल केंद्रित हो जाएगा। तो 74 का 3 ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट जो आपका कह रहा है क्वेश्चन यहाँ पे, ठीक है, ये कौन सा क्वेश्चन है आपका, ये था, ठीक है, 75 नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सुझावित प्रकरणों का उपकरण है। अब देखिए यहाँ पे चीज़ें क्लियर कर लीजिएगा, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए कि पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम में सुझावित प्रकरणों का उपकरण कौन सा है। तो परिवार और मित्र आपका ये क्या है, प्रकरण है। भोजन क्या है आपका, प्रकरण है। जानवर क्या है आपका, उपप्रकरण है। और हम चीज़ें कैसे बनाते हैं ये भी आपका प्रकरण है। तो कौन सा उपप्रकरण हो गया, तीसरा जो ऑप्शन जानवर, जानवर आपका उपप्रकरण हो जाएगा। और प्रकरण परिवार मित्र प्रकरण हो गया, भोजन आपके प्रकरण हो गए, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं ये भी आपका प्रकरण हो जाएगा, ठीक है। तो जानवर जो है आपका उपप्रकरण कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लेंगे, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के लिए शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है। तो इसके लिए जो इम्पोर्टेंट क्या हो गया आंसर, पर्यावरण अध्ययन के लिए शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है, तो क्या हो जाएगा, विभिन्न कक्षाओं में बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना, पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाओं से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाओं को बच्चों को देने के लिए प्रेरित करना, पर्यावरण अध्ययन के छह प्रकरणों का रेखीय आयोजन करना, केवल पाठ्य पुस्तकों को आश्रित रहना। चौथा तो होगा नहीं, तीसरा भी नहीं होगा। और पहला विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना। तो इसका जो राइट आंसर पहला ही होगा, ठीक है, क्या होगा, पहला होगा विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों में संबोधित करना शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि होगा, ठीक है। चलिए अब ने यहाँ पे अब नेक्स्ट देख लेते हैं, ठीक है, नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपका क्या कह रहा था, देखिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ध्यानपूर्वक रीड किया जा करिए, ठीक है। निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के द्वारा ज्ञान की रचना में महत्वपूर्ण है? निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के द्वारा ज्ञान की रचना में महत्वपूर्ण है? बच्चों का सक्रिय भाग लेना, बच्चों के समुदाय के सदस्य, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकें, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में दी गई व्याख्या और परिभाषा। तो व्याख्या और परिभाषा तो होगा नहीं। तो देखिए कूट भी यहाँ पे दिया गया है कि ए बी सी सही होगा, ए सी सही होगा कि ए सी डी सही होगा, सी सही होगा। तो इसका जो आंसर है देखिए, बच्चों का सक्रिय भाग लेना सही है, बच्चों के समुदाय के सदस्य ये भी सही है, और पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकें ये भी सही है। डी आपका ऑप्शन नहीं है, क्योंकि व्याख्या और परिभाषा देना ये आपके पर्यावरण अध्ययन के द्वारा ज्ञान की रचना के महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है, ये रचना नहीं है। तीन है कि ए बी सी, तो आपका पहला ऑप्शन कूट जो दिया है पहला कूट वो सही होगा, ठीक है। ठीक है, चलिए दोस्तों इस नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बच्चों को पर्यावरण अध्ययन सीखने में प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है। क्या जोड़ा जा सकता है? वृत्तांत, कहानियाँ, शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं की अवधारण अवधारणाओं की प्रभावशाली व्याख्या, शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं का प्रभावशाली प्रदर्शन और व्याख्या। तो इसका जो कूट भाषा सही होगा, वृत्तांत और कहानियाँ, सेकंड ऑप्शन देखिए ए और बी सही होगा, क्योंकि बच्चों के पर्यावरण अध्ययन सीखने में प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है, तो वृत्तांत और कहानियाँ होंगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा आपका कि पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के द्वारा बच्चों को जानवरों का अवलोकन और उनका चित्र बनाने को प्रेरित करने का उद्देश्य है। बच्चों में सृजनात्मकता का विकास करना, बच्चों में अवलोकन और रचना कौशलों का विकास करना, बच्चों में सौंदर्य संवेदन का विकास करना। तो 79 का जो तीनों सही होंगे ए बी सी, तो चौथा जो कूट दिया है वो सही होगा आपका। 79 का कौन सा सही हो जाएगा? फोर्थ नंबर। फोर्थ नंबर जो कूट दिया है ए बी सी तीनों सही है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है पर्यावरण अध्ययन में शिल्पकला और चित्रकला को समूह में करके सीखने पर बल दिया जाता है क्योंकि कक्षा की अनुशासनहीनता को रोकने के लिए समूह में सीखना शिक्षकों के लिए एक आसान और बहुत प्रभावशाली युक्ति है। समूह में सीखना सहपाठी द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है। समूह में सीखना कक्षा में सामाजिक अंतःक्रिया को बेहतर करता है। समूह में सीखना पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम को समय पर पूरा करने में सहायता करता है। तो दोस्तों कक्षा की अनुशासनहीनता को रोकने के लिए समूह में सीखना शिक्षकों के लिए एक आसान और प्रभावशाली युक्ति है, ठीक है। तो ये आपका जो क्वेश्चन है तो ये गलत लग रहा है मेरे को, ठीक है, ये नहीं हो सकता। समूह में सीखना सहपाठी द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है, बिल्कुल सही बात है। जब आप सोचिए समूह में आप कोई भी काम करते हैं, आपका जो साथी होता है, सामने वाला होता है, समूह का एक ग्रुप होता है, ग्रुप में कोई मेंबर जब कोई आगे कुछ करने को, जैसे आप प्रैक्टिकल कर रहे हैं लैब में, बचपन की याद करिए इलेवेंथ और ट्वेल्थ की, जब आप प्रैक्टिकल कर रहे थे तो कोई कुछ चीज़ें कर रहा तो आपकी जिज्ञासा वहाँ पे होती है, यानी कि आपको प्रोत्साहित बनता है कि हम आपका दोस्त वहाँ पे कुछ चीज़ें कर रहा है, कुछ आपका रिएक्शन कर रहा है, ठीक है, तो वो आपको उत्साहित करता है, ठीक है, प्रोत्साहित मिलता है, तो वही चीज़ें हो गई। समूह में सीखना कक्षा में सामाजिक अंतर्क्रिया को बेहतर करता है। बिल्कुल, जब हम समूह में चीज़ें करते हैं तो जो भी के निगेटिव होता है, नहीं जानते हैं, तो कोई ना कोई कुछ अपनी अपनी बातें कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत शेयर करते हैं, तो वो अंतःक्रिया यानी अंदर की जो क्रिया वो बेहतर करता है, सोचने की क्षमता को भी अच्छा करता है, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा तीसरा बी और सी सही होगा, ठीक है, तीसरा कूट आपका सही होगा। निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा गया, ऑलराउंडर क्वेश्चन है, ठीक है, कंपलसरी क्वेश्चन है, ये जरूर पूछा जाता है। तो निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन है? परिवार के सदस्य, बिल्कुल सही बात है भाई। समुदाय के सदस्य बिल्कुल सही है, क्योंकि बच्चा जो होता है पहले परिवार और समुदाय से, परिवार से सीखता है, समुदाय यानी आस पड़ोस से सीखता है। समाचार पत्र, हाँ ये भी है, क्योंकि बच्चा पढ़ने अध्ययन पढ़े और अध्ययन को सीखता है तो थोड़ा बहुत पढ़ने लगता है, तो समाचार पत्रों के माध्यम से भी सीखता है, ठीक है। कि जैसे देखिए कोई भी आ गई खबर कि जंगल में आग लग गई, तो बच्चा सोचता है यहाँ पे सुरक्षा करनी चाहिए, जंगल में आग क्यों लगती है, इसका उपाय ढूंढना चाहिए, हमें पेड़ पौधे लगाना चाहिए कि हमारे मंत्री मिनिस्टर यहाँ कलेक्टर गए वहाँ पे पेड़ पौधा लगाए। तो बच्चों में क्या होता है कि प्रभावशाली संसाधन है। जो कक्षा जो होती है डी ऑप्शन, वो मुझे नहीं लगता कि प्रभावशाली होगा। तो आपका जो कूट होगा ना, तो तीसरा जो कूट दिया है ए और बी और सी, वो सही होगा। तो पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन आपका परिवार के सदस्य, समुदाय के सदस्य और समाचार पत्र, तीनों होंगे, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्नलिखित सीखने में कौन से सिद्धांत का पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है? जो आपका सिद्धांत है वह पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है, कौन सा सिद्धांत है? वैश्विक से स्थानीय, अमूर्त से मूर्त। देखिए दोस्तों, वैश्विक से स्थानीय तो नहीं होगा, क्योंकि ऊपर से नीचे थोड़ा होगा, शहर से गांव में कोई वो चीज़ें नहीं सिखाता, ठीक है। गांव से शहर में लोग सिखाते हैं, गांव की चीज़ें सीखेंगे फिर शहर में बताते हैं कि ऐसा ऐसा होता है मार्केट में, वहाँ संभल कर जाना चाहिए, वहाँ पर संभल कर हमें ए, बाइक चलाना चाहिए, ठीक है, मार्केट जाना चाहिए, अपने साइड में जाना चाहिए, ठीक है। तो अमूर्त से मूर्त, तो ये भी मुझे नहीं लगता कि कोई कुछ जानता नहीं है, अमूर्त मतलब होता है कुछ ना जानना, फिर वो मूर्त हो, ठीक है, तो ये भी मुझे नहीं लगता है। अज्ञात से ज्ञात की ओर, तो ये भी नहीं, कोई कुछ चीज़ें हमें मालूम नहीं है फिर हमें ज्ञात उससे कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चौथा ऑप्शन देखिए, ज्ञात से अज्ञात, बिल्कुल सही जवाब है। तो कौन सा सिद्धांत पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है? ज्ञात से अज्ञात की ओर होता है। जब बच्चा कुछ चीज़ें जाता जानता है ना, तो वो फिर आगे बढ़ता है, जो चीज़ें नहीं जानता है, ज्ञात है ना, उसको पता है कि उस चीज़ों को पढ़कर फिर वो अज्ञात में जानता है, जहाँ पर उसको नहीं पता होता है वो ज्ञात होगा ना, जब उसको पढ़ेगा तभी वो अज्ञात धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप अज्ञात की ओर बढ़ेगा और उसे पढ़ने लगेगा। तो इसका जो फोर्थ ऑप्शन सही होगा, ठीक है, पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है, ज्ञात से अज्ञात की ओर होगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है? तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है। तो इसका सही होगा पोर्टफोलियो, क्रम निर्धारण मापनी, वर्णन अभिलेख, वार्षिक उपलब्धि परीक्षण। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों क्या होगा? वार्षिक उपलब्धि परीक्षण। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन साधन नहीं है? तो पोर्टफोलियो है आपका, क्रम निर्धारण मापनी भी है और वर्णन अभिलेख है, लेकिन वार्षिक उपलब्धि परीक्षण आपका रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है, ठीक है। चलिए और भी नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ भी अभी एक क्वेश्चन है शायद नीचे, ठीक है, उसको डिस्कस कर लेते हैं। अ, कौन से क्वेश्चन पे थे हम लोग? हाँ ये है। अरे यार दूसरा क्यों खुल रहा है यार, ओपन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या दिया है, निम्नलिखित में से किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए? क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लीजिएगा। निम्नलिखित में से किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए? तो यहाँ पे ऑप्शन देखिएगा, बच्चों में उत्तरों को सही या गलत रूप में आंकना, बिल्कुल ये तो नहीं मानूंगा, ये गलत है। कक्षा पाँच के ईवीएस, क्योंकि ये विरोधाभास हो जाएगा ना, सही गलत में रूप में आंकना, फिर बच्चों का सही तरह विकास नहीं होता, मानसिक स्थिति उनका फिर कमज़ोर हो जाता है। तो सही उत्तर, उत्तर में सही रूप में या गलत रूप में नहीं आंकना चाहिए कि बच्चा अच्छा पढ़ रहा है, ये गलत पढ़ रहा है, तो उसको ये चीज़ नहीं आंकना चाहिए, ठीक है। कक्षा पाँच के ईवीएस पाठ्य पुस्तक में प्रत्येक पाठ के अंत में दिए गए आज हमने क्या सीखा पर चर्चा, आकलन के संकेतों का उपयोग और बच्चों के सीखने का गुणात्मक आकलन, ठीक है। तो जो इसका राइट आंसर होगा आपका पहला ही होगा, बच्चों के उत्तरोत्तर को सही या गलत रूप में आंकना। देखिए क्वेश्चन एक बार और मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए? तो बच्चों का आकलन का दूर क्या करना चाहिए बता दिया, बच्चों के उत्तरों को सही या गलत रूप में आंकना, ये बच्चों से दूर करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है, ये देखिए अब आपको क्वेश्चन यहाँ पे दिया है कि नीचे दी गई सूची पर विचार कीजिए। कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बत्तख, मछली दिया है, इसमें से निम्न से कौन सा दूसरों से भिन्न है? तो कछुआ जो है ठीक है, जली में जली है, घड़ियाल भी आपका जली है, कौवा क्या जली है? बिल्कुल नहीं है, बतख जली है, मछली जली। तो कौवा आपका भिन्न होगा। कौवा एक ऐसा पक्षी है जो कोई अपने अंडों के साथ साथ कोयल के अंडों का भी सेंक करता है, ठीक है, सेंक करता है और सबसे ऊंची डाली पर घोंसला कौवा ही बनाता है, ठीक है। अब देखिए सेवा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं जो कूट भाषा में दिए रहेंगे, ठीक है। कूट भाषा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कूट क्या दिया है कि सुमेलित करना है आपको, ठीक है। सुमेलित कैसे करेंगे, आपको ऑप्शन में दे दिया जाएगा ऐसे, ठीक है। जैसे देखिए ऑप्शन में दे दिया गया आपको, ठीक है। सूची वन, सूची सेकंड देखिएगा। शहर और राज्य पहला दिया हांगकांग, केरल, कश्मीर, गोवा। सेकंड दिया है अत्यधिक पसंद का भोजन, यानी हांगकांग में क्या अत्यधिक पसंद है, केरल में क्या अत्यधिक पसंद है, कश्मीर में क्या पसंद है, गोवा में क्या पसंद है। तो हांगकांग में देखिए चार जो कूट वहाँ से भी दिए हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड कूट, चार कूट दिया है, चार कूट में से एक कूट आपका सही होगा, ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में से। तो हांगकांग में मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हांगकांग में क्या होता है, सबसे ज़्यादा आपको क्या चीज़ें पसंद होती हैं। हांगकांग में नारियल के तेल से बनी समुद्र की मछली बहुत ज़्यादा कहाँ पसंद होती है, गोवा में पसंद होती है। और हांगकांग में पकाया हुआ सांप खाते हैं, सभी लोग जानते हैं हांगकांग कहाँ है, चीन में है, चीन में पकाया हुआ सांप खाते हैं। तो एक का तो पहला पांचवा हो जाएगा, सभी लोग इतना लगा लेंगे। अब आती है केरल की बात, तो केरल में किसी भी करी के साथ उबला टेपिकोका कहाँ बनता है, केरल राज्य में बनता है। अगर आप एन सी ई आर टी की बुक पढ़े होंगे या हमारे पिछले वीडियो देखे होंगे तो मैं आपको बताया था कि केरल ऐसा राज्य है जहाँ किसी भी करी के साथ उबला टेपियोका जहाँ बनता है वो केरल में बनता है, ठीक है। तो बी का फर्स्ट हो जाएगा। कश्मीर, कश्मीर में सरसों के तेल में बनी मछली पकाया जाता है, मछली बनाते हैं, मैंने पिछले वीडियो पे डिस्कस किया था इसके बारे में भी। अब आती है गोवा की बात, तो गोवा में क्या होता है, नारियल के तेल में समुद्री बनी समुद्र की मछली जो है आपके गोवा में होता है। तो कौन सा कूट यहाँ पे सही होगा, हांगकांग का पांचवा हो गया, तो फर्स्ट में पांचवा होना चाहिए, ठीक है, कूट यहाँ पे देखिए। और केरल में आपका क्या होता है, टेपियोका वाला, तो फर्स्ट होगा। बी में क्या हो जाएगा, फर्स्ट। तो सेकंड ऑप्शन देखिएगा, सेकंड कूट में क्या दिया है, पहला का पांचवा, दूसरा का फर्स्ट, तीसरा का सेकंड और डी का थर्ड, यानी कि गोवा का क्या दिया है, नारियल के तेल से बनी समुद्र की मछली का उपयोग करते हैं, ठीक है। ऐसे भी कूट भाषा आ जाएंगे, समय बहुत नष्ट होता है इनमें, इसलिए आप प्रैक्टिस करिए ज़रूर, ठीक है। नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है? तो मैंने ये क्वेश्चन है शायद रिपीट हुआ पिछले वीडियो में, मैंने आपको बताया था मैना। मैना एक ऐसी पक्षी है जो अपने झटकों से गर्दन को आगे पीछे करती है, ठीक है।
और उल्लू अपना गर्दन जो होता है ऊपर आगे से पीछे कर लेता है, ठीक है। उल्लू ऐसा जी जीव है आपका कि उसकी आंखें जो है मनुष्य के तरह सामने की होती हैं। बाकी अदर पक्षियों की क्या होता है, उल्लू एक पक्षी है जिसकी आंखें सामने की तरफ मनुष्य आप और हमारे की तरह होती हैं, जैसे आपकी हमारे सामने होती हैं। और अगर अदर पक्षियों की बात की जाए तो वो सिर के दोनों तरफ होती हैं, ठीक है। और आपकी कौवा तो सबसे ऊंची डाली में अपना घोंसला बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नीचे घरों के नीचे दिए गए विवरणों पर विचार करना है आपको, फिर आपको कूट में बताना है कि राजस्थान में गांव के लोग मिट्टी के घरों जिनकी छतें कटीली झाड़ियों की होती हैं में रहते हैं, बिल्कुल सही जवाब है। मनाली हिमाचल में घर बसों के खंभों पर बनाए जाते हैं, बिल्कुल गलत जवाब है। ये आपका जम्मू कश्मीर में घर में बांसों के खंभों पर बनाए जाते हैं, ठीक है। लेह में पत्थर के दो मंजिल घर बनाए जाते हैं, नीचे के मंजिल पर क्या है, नीचे के मंजिल पर ज़रूरत का सामान और जानवरों को रखते हैं। तो ए और सी सही होगा, जो कि कूट भाषा तीसरे में दिया है ए और सी, तो नवासी का थर्ड आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, ये भी आपका कूट भाषा में ही है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाथियों के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करना है। देखिए हाथियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, कंपलसरी क्वेश्चन है, ऑलराउंडर क्वेश्चन है, और पिछले वीडियो में मैंने एक आध दो क्वेश्चन इससे रिलेटेड डिस्कस किए थे, ठीक है। तो नए हैं अगर आप इस वीडियो पर तो पिछले वीडियो जरूर देखिएगा। इसके लिए आपको करना क्या है, छोटा सा काम करना है, वीडियो को लाइक कर देना है और जाके हमारे चैनल को ज्वाइन करने के बाद नोटिफिकेशन ऑन में क्लिक कर लेना है, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आए वो आपको आसानी से मिल सके, जो आपके प्रिपरेशन में हेल्प करे और 120 प्लस स्कोर में मदद करेगा। तो हाथी बहुत कम आराम करते हैं, यह एक दिन में केवल दो से चार घंटे सोते हैं, ये भी बहुत सही, बिल्कुल सही जवाब है। एनसीईआरटी की बुक पढ़ेंगे तो ये आपको मिलेगा, अगर पढ़े होंगे, नहीं पढ़े तो हमारा पे, पे प्रैक्टिस सेट देख लीजिएगा, वह एनसीईआरटी का पूरा निचोड़ वीडियो में हमने डाला है। एक बड़ा हाथी एक दिन में 200 किलोग्राम से अधिक पत्तियां और झाड़ियां खा लेता है, बिल्कुल गलत जवाब है। एक हाथी जो होता है दोस्तों 100 किलो के लगभग जो होता है ना वो अधिक पत्तियां खाता है, 100 किलोग्राम, ठीक है। 200 किलो बहुत ज़्यादा है, ये गलत है। इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है, बिल्कुल सही है। इनके शरीर में ठंडक मिलती है, बिल्कुल सही जवाब है। पहला और तीसरा तो सही हो गया। किसी हाथियों के झुंड में सबसे बुजुर्ग हाथनी ही सभी फैसले लेती है, बिल्कुल सही जवाब है। जब कोई हाथी, अब एक भी और बात बता दूं, जो हाथियों का झुंड होता है ना 10 से 12 का होता है, 10 से 12 हाथियों का झुंड होता है और झुंड हाथियों के झुंड का जो मालिक होता है वो सबसे बुजुर्ग हथनी होती है, ठीक है। झुंड का मालिक वही होता है, सभी फैसले वही लेती है। तो कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड और फोर्थ सही है। तो कौन सा है, फर्स्ट थर्ड फोर्थ। तीसरे कूट में देखिएगा तीन चार और एक दिया है, तो कौन सा हो जाएगा सही, तीसरा सही हो जाएगा। ठीक है, तो कैसे लगे वीडियो दोस्तों, कैसा लगा ये क्वेश्चन? अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, मोरल सपोर्ट करिए, ठीक है, और सभी दोस्तों में शेयर करिए। सबका साथ सबका विकास, हमारा सपना शिक्षक हो अपना। हमारे चैनल पे जितने व्यूज हैं सभी लोग शिक्षक हैं, हमारे भावी शिक्षक हैं। ठीक है, चलिए धन्यवाद, नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं।